instant Dosa बनाने के लिए हमको चाहिए है एक कप चावल और आधा कप सूजी। दोनों को अच्छे से मिक्स करना है। उसके बाद कुछ वेजीज ऐड करना है इसमें, जिससे बहुत ही अच्छा टेक्सचर मिलेगा उसको। हमको डालना है प्याज, गाजर, हरा धनिया, मीठी नीम और मिर्च। ये सब चीज़ें अच्छे से मिला लेने के बाद हम डालेंगे पानी और इसको थोड़ा पतला सा कंसिस्टेंसी में तैयार करेंगे। इसको अच्छे से घोलना है हमको। पानी की जितनी ज़रूरत है उतना डालें, थोड़ा पतला ही बनाना है इसका मिक्सचर, इसलिए थोड़ा ज़्यादा पानी डलेगा। इस तरीके की कंसिस्टेंसी आपको लेकर आनी है। शुरू में थोड़े लम्प्स बनेंगे, उसके बाद ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाता है। अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद नमक भी ऐड कर लें।
अब इस मिक्सचर को 10 मिनट के लिए साइड में रख दें और अब हम बनाएंगे चटनी, जिसके लिए मूंगफली के कुछ दाने चाहिए और साथ ही चाहिए लहसुन की कुछ कलियां। दोनों को अच्छे से मिक्स करके हमको भून लेना है। बहुत ही अच्छे से जब ये रोस्ट हो जाए उसके बाद हमको इसके छिलके निकाल लेने हैं मूंगफली के।
दाने बहुत ही अच्छे से भुन चुके हैं, इसलिए आसानी से इसके छिलके उतर जाएंगे।
पूरे छिलके अगर ना भी उतरें तो भी चलेगा, लेकिन ज़्यादातर छिलके साफ़ हो जाना चाहिए ताकि हमारी चटनी को अच्छा टेक्सचर मिले। अब हम इसको एक ग्राइंडिंग मशीन में डालेंगे और साथ में डालना है हमको ज़ीरा। ये है हमारी हरा धनिया, साफ़ करके हमको इसको भी ग्राइंड करना है। इमली डाली है मैंने इसमें और कुछ मिर्च, साथ में डालना है नमक। इतनी चीज़ों को डाल के इसको मिक्स कर लें। इस तरीके की कंसिस्टेंसी वाली चटनी हमको बनानी है। पानी ऐड कर लें, साथ में लगा दें बघार। बहुत ही अच्छे से लाल मिर्च का इसमें बघार लगा दिया है। बहुत ही सुंदर बनी है चटनी। अब हमको ये जो मिक्सचर था देखें इस तरीके से सूजी जो इसकी है वो फूल चुकी है और बहुत ही अच्छे से तैयार हो गई है बनने के लिए। तो ये हमारी जो भी बैटर है तैयार है। अब हम इसको गरम-गरम तवे पे डालेंगे थोड़े से ऑयल के साथ और इस तरीके से इसको पलट-पलट के सेक लेंगे। ये हो गया है गोल्डन ब्राउन कलर का, बहुत ही सुंदर क्रिस्पी बना है ये। अब इस तरीके से हमको इसको तैयार करना है। साथ में सर्व करनी है हमको चटनी और बहुत ही यम्मी सा dosa इंस्टेंट बन के तैयार हो चुका है। Dosa बनाने की प्रिपरेशन में हमको तकरीबन एक से दो दिन लग जाते हैं। ये instant Dosa हमको 10 मिनटों में मिल सकता है। बहुत ही क्रिस्पी और यमी बना है ये। मैं आपको इसको तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए कितना ही सुंदर दिख रहा है मेरा dosa. और जब हम इसको तोड़ रहे हैं ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है, साथ ही साथ ही बहुत ही अच्छा टेक्सचर है इसका। ऐसा नहीं है कि ये पापड़ बना है, बहुत ही अच्छा है, यमी है, अंदर से काफ़ी नरम है और ऊपर से साइड साइड से काफ़ी क्रिस्पी है। इसको हम चटनी के साथ खाते हैं तो ये डोसे से बिल्कुल कम नहीं लगता है। इवन डोसे से बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि इसमें वेजीज डली हुई हैं और बहुत ही अच्छा फ्लेवर और टेक्सचर इसे मिलता है। आप ज़रूर बनाएं ऐसा dosa, एक बार ट्राई करें। 10 मिनट में बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता बनके तैयार है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें और बने रहें हमारे साथ बाकी और वीडियोस में भी। Thank you for watching.